बहुत बार हमारे मन में बहुत सारे सवाल होते हैं और कैसे हमें universe हमारे सवालों के जवाब देता है, यही सीरीज़ के अंदर आज मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, तो मेरे साथ बने रहिएगा। बहुत बार हमारे मन में जब भी कुछ ऐसी दुविधा में होते हैं, ये करें वो करें, कुछ अच्छा हो रहा है बुरा हो रहा है, समझ कुछ नहीं आता, लेकिन हमारे मन में बहुत सारे सवाल चल रहे होते हैं, लेकिन रिप्लाई कौन देगा नहीं पता। हम ऊपर वाले से कुछ ना कुछ पूछते ज़रूर हैं, पर ऊपर वाला रिप्लाई देगा कैसे? क्या आपको भी ऐसा होता है कि आप रास्ते में चल रहे होते हैं और बहुत सारे numbers दिख रहे होते हैं, फ़ोन उठाया और देखा 11:11, उफ, क्या मतलब है इसका? आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। मैं आपके बीच आपकी Deepti, numerologist, life coach and vastu expert. बहुत सारी चीज़ों के जवाब आपको आज इसी वीडियो में मिलेंगे। हमने मन में चल रहा है, कुछ नई अपॉर्चुनिटी हमारे सामने आ रही है, क्या करें क्या ना करें, अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा, इन बातों के लिए हम या तो अपने किसी नियरेस्ट, डियरेस्ट या फास्ट फ्रेंड के पास जाते हैं और चाहते हैं कि वो हमें इस चीज़ के बारे में एडवाइस करे, लेकिन universe तो सुन रहा होता है और डेफिनेटली आपका बिलीव भी है उनके साथ। अब जो ये एंजल्स numbers होते हैं, इनको हम एंजल्स नंबर बोलते हैं, जो हमें डबल फॉर्म में, ट्रिपल फॉर्म में ऐसे हमें दिखते हैं। हम ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं, आगे जो गाड़ी जा रही होती है उसका नंबर सडनली हमें दिखता है 111, तो क्या इसका कोई मैसेज है? universe हमें कुछ समझा रहा है? डिपेंड करता है, सबका अपना अपना एंजल्स नंबर की अपनी अपनी सबकी सोच है। मैं जो बिलीव करती हूँ डिपेंड्स ऑन that कि उस टाइम आपके मन में क्या सवाल चल रहा है, और वो जो सवाल है डेफिनेटली आपको एंजल नंबर के थ्रू आपको उसका सवाल का जवाब मिल रहा है। अगर कभी भी कुछ भी नए प्रोजेक्ट्स, नई डील्स, न्यू जॉब, इस तरह का कुछ भी माइंड में चल रहा है और आपको ऑल ऑफ सडन ये नंबर बहुत बार दिख रहा है, it means big thumb, आप जाइए, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। नंबर 2, ये नंबर है कहीं ना कहीं सोल से कनेक्टेड। अब फिर वो एक बात बोलूंगी, सवाल क्या है और उसका जवाब क्या है। हो सकता है आपकी लाइफ में आपका कोई सोल पार्टनर आपको मिलने वाला हो, तो ये मैसेज है आपके लिए कि बहुत जल्दी आप अपने सोल पार्टनर से मिलेंगे। बट आप तो मैरिड है, अब आपको सोलमेट की क्या ज़रूरत है। तब आपके लिए ये मैसेज है universe का कि आप जिस चीज़ में भी फोकस कर रहे हैं वो डायरेक्शन बिल्कुल सही है। सिर्फ आप अपने आप से, अपने अंतर मन से, अपने सोल से कनेक्ट होइए, आपको लाइफ में बहुत कुछ है जो मिलने वाला है। नंबर 3 क्या कहता है यह नंबर 3? नंबर 3 आपको कहता है, अगर आप जा रहे हैं, घड़ी में आपको मतलब 3:33 दिख गए, या आगे जा रहे हैं आपको कहीं पर भी कोई डिस्प्ले में 333 दिख गया, तो क्या मैसेज है universe का कि आपको लाइफ में बैलेंस करने की ज़रूरत है। बैलेंस कैसे? कुछ तो है जो छूट रहा है, कुछ ऐसी चीज़ है जिस पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं आप, और कुछ ऐसी चीज़ है जिसको आप मिस कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा रुकना है, अपने खुद के सोल के साथ कनेक्ट होना है और चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश करनी है। डेफिनेटली universe आपके साथ है। अब आते हैं नंबर 4। क्या कह रहा है ये नंबर 4? ये नंबर आपको कह रहा है कि आपके साथ universe कनेक्ट है, आप सही डायरेक्शन में रन कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं वो बहुत अच्छा सोच रहे हैं, आपको उसी पाथ पे चलना है। डेफिनेटली प्रेजेंट सिचुएशन थोड़ी क्रिटिकल है, प्रॉब्लम है, लेकिन आने वाला जो आपका फ्यूचर है वो इतना वंडरफुल होने वाला है कि आपके मन से आज के सारे सवाल निकल जाएंगे। आपको समझ में आएगा कि ये टफ टाइम बहुत ज़रूरी था। क्योंकि जब भी हम किसी भी बहुत स्ट्रगलिंग टाइम से निकलते हैं, उसके बाद की जो अचीवमेंट होती है ना, वो बहुत वंडरफुल होती है। तो आज के बाद से अगर आपको 444 दिखे तो इसका यही मतलब है कि लाइफ की सिचुएशन टफ है, लेकिन रिजल्ट बहुत अच्छा है। नंबर 5 क्या कहता है? नंबर 5 कहता है कि लाइफ में चेंज बहुत ज़रूरी है। अगर लाइफ में कुछ चेंजिंग हो रही है तो आप उसे एक्सेप्ट करें, बट हाँ, सिचुएशन क्या है उस पर ज़रूर डिपेंड करता है। आपका सवाल क्या है या उस टाइम पे आपके मन में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो चल रही हैं, आप उसको उसके अकॉर्डिंग मैप कर सकते हैं।
आप उसके अकॉर्डिंग उसे चेक कर सकते हैं। 5 नंबर हमेशा चेंजिंग का नंबर है। वो ये कह रहा है आपसे कि आपकी लाइफ में ऑल ऑफ सडन जो भी चेंजिंग आए हैं वो आपके अच्छे के लिए हैं, आप उसे एक्सेप्ट करें और आगे बढ़ें। universe आपके साथ है, यानी कि पॉजिटिव। नंबर 6 अगर आपको बार बार दिख रहा है ट्रिपल फॉर्म में, तो इसका मतलब ये है कि लाइफ में आपको रुकना है, ठहरना है, क्योंकि ये universe का एक अलर्ट है। वो आपको बोलना चाह रहा है कि आपको लाइफ में अभी एक ठहराव की ज़रूरत है। आपको एक बार नहीं, बहुत बार जो आप कर रहे हैं उसे रीचेक कीजिए कि कहीं तो कुछ है जो गलत है। और वो कैसे पता चलेगा? किसी से नहीं, अपने आप से पूछें, जवाब जरूर मिलेगा। अगला number, it's my favourite number, मुझे बहुत पसंद है, वो है 777। 777 स्पिरिचुअल नंबर है, उस ऊपर universe से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे हमेशा आपको universe ये कहता है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ और बहुत कुछ, बहुत कुछ देने के लिए रेडी बैठा हूँ। तो जो होने वाला है उसके लिए बी रेडी, क्योंकि मैं बिल्कुल तुम्हें दूंगा और बहुत अच्छा तुम्हें दूंगा। तो बहुत अच्छा नंबर है ये, मेरे गुरु का नंबर है और मुझे बहुत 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 फेवरेट है ये नंबर। मैं अपना हर काम 7 से शुरू करती हूँ। मेरी लाइफ का एक मतलब ऐसा कनेक्टेड नंबर है जिसे मैं कभी नहीं भूलती। मेरे घर में, मेरे फैमिली में, मेरे खुद के साथ हमेशा मैं 7 नंबर से कनेक्ट रहती हूँ। इन सब के साथ कहीं ना कहीं आपका ज़रूर लिंक है। मैं ये चाहती हूँ जब आप ये वीडियो देखें तो क्या आपको भी बहुत सारे सवालों के जवाब मिले हैं? अगर मिले हैं तो डेफिनेटली comment करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको कोई मैसेज समझ में नहीं आता है universe का तो प्लीज़ मैसेज कीजिए, ताकि शायद आपको क्लियर नहीं है मैं आपको बता पाऊँ। नंबर 8 है जो आपको मनी, प्रॉपर्टी, इन सब चीज़ों से कनेक्ट करता है, यानी कि बहुत जल्दी आपके पास कोई अच्छी प्रॉपर्टी, धन, मतलब इस तरह की कोई चीज़ आपके पास आने वाली है, या कोई आप प्लानिंग कर रहे हैं। Let's suppose एक एग्जांपल ले लेते हैं, हम एक घर प्लान कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि हमें घर बनाना है, बनाना है, बनाना है, कैसे होगा, क्या is it possible, हम बना पाएंगे? तो universe अगर आपको बार बार 888 दिखा रहा है तो universe कह रहा है यस, आप इसके बारे में बिल्कुल सोचिए, क्योंकि जहां आप सोचना बंद कर देंगे वहां मैं सोचूंगा और आपको ये मिलेगा। मेहनत आपकी, ब्लेसिंग्स मेरी। तो 8 नंबर की ब्लेसिंग्स बोलती है कि आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ ना कुछ मिलने वाला है। नंबर 9 क्या कहता है? नंबर 9 कहता है कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको, क्योंकि 9 number is a closing number, खत्म का और नई शुरुआत का नंबर है ये। तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो खत्म होंगी और जब कोई चीज खत्म होती है तो कोई नई चीज शुरू होती है। वो नई चीज आपका वेट कर रही है। पर होता है ना कई बार हम कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों में उलझे रहते हैं, वो इमोशनली भी हो सकती हैं, वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनसे हम कनेक्ट होते हैं, पर उन चीज़ों से हम बाहर नहीं आ पाते। मन में बहुत सारी परेशानियां हैं, रोज एक सवाल है, क्या होगा, कैसे होगा, शायद मैं ये नहीं कर पाऊंगा। तो ये जो 999 का नंबर है, ये स्ट्रॉन्ग मैसेज है आपके लिए, लेट टू बी गो। आपके लिए यहां से निकलना ही अच्छा है। लाइफ में बहुत कुछ नया, बहुत कुछ अच्छा आपकी वेट कर रहा है, तो आपको रुकना नहीं है। अब अगर आपको 3 टाइम्स 0 दिखाई दे रहा है, ये नंबर बहुत ब्लेस्ड नंबर है, एंजल नंबर है, एंजल गाइडेंस है। इसके अंदर भी मैसेज सिर्फ इतना है कि अगर कोई भी न्यू प्रोजेक्ट, शादी, कुछ नया घर, कुछ भी ऐसी प्लानिंग हो रही है कि हमें शिफ्ट करना है, शादी की डेट निकलवानी है, तो डेफिनेटली ऊपर वाले की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। तो ये थी एक रिपीटेड एंजल नंबर की सीरीज जो मैंने आपसे शेयर करी। मैं ज़रूर चाहूँगी अगर ये आपसे किसी भी नंबर से कनेक्ट हो रही है तो प्लीज़ आप मुझे मैसेज करके ज़रूर शेयर कीजिएगा और ज़रूर हम लोग दोबारा मिलेंगे। ओम साई राम, जय गुरु जी।